क्या नाम है बाबू आपका मास्टर अर्जन मास्टर अर्जन है कैसी हुआ था बाबू आपको नहीं पता इसकी पापा बता है इसका बहुत ज़्यादा तब जब घ्राब हो गए तो होस्पिटल में भर्ती किया तो इसमें 466 इसका सुगर्थासर 466 इसका देख सब्ता हम लोगों हा रहे हैं उसके बाद तो 180, 250, 260 इसी चल रहा था हम लोग पतना बिहार से बाबाजी पतना से अब यह बच्चों को हम क्या करते हैं सर्दी जुकाम बुखार को इस उल्टी दस्त हो जाते हैं तो कोई बच्चों को एंटिबाइटिक दे देता है कोई बच्चों को परसेटमोल को क्रॉस इन और किसी को टाइफाइड हो तो इसको कोई सर्दी जुकाम बुखार उल्टी दस्त कुछ हुआ था क्यों से बच्चों को पता चला कि इसको सुगर हो गया है अचानक सुगर नहीं होता एक बात सुन लो ये घर में कोई न कोई ऐसी चीज जाती है बच्चों का शरीर बहुत सम्वेदनशीर होता है और मस्सक तो लाखों कुना साम आदमी से लाखों कुना जादा सम्वेदनशीर होता है लेकिन अब हो गया फिर इंसुलीन शुरू कर दिये जी बबाजी बबाजर ने क्या बोला? अब जो इंसुलीन शुरू आ था फिर योग करने लगे? जी बबाजी और धेरे धेरे घटना लगा 45 से शुरूवी यात्रा अब 0 पर आ गई है जी बबाजी अब इसको continue करना बेटा चलो मंडू कासन करो अभी कैसी करते हैं बच्चों को तो आसनों के नाम भी याद हो जाते हैं सीधे देखो और आपको कितनी सुगर थी बेटा लो लो पहले मैंने बलड टेस्ट करवाए तो तो उसमें सुगर आई थी इसके माद को सौमी जी सको कोई प्रॉब्लम नहीं थी हमने नॉर्मल बलड टेस्ट कराया था नॉर्मल बलड टेस्ट कराया था तो उसमें इसका शुगर बहुत हाई आया फिर हम लोग ऐलोपेथी में जादा जाते हैं नहीं हूमोपेथी या आयरवेदी की देखते हैं तो उन्होंने बोला कि इसके पेट में कीड़े हैं हाँ हाँ तो उसके बाद लेकिन इंसुलिन देना था क्योंकि शुगर 380-240 ऐसे आरे थे तो जब हम यहां आये तो हम इसको 36 यूनिट दे दे ते टोटल 36 यूनिट जर रहे लेकिन अभी दो दिन से बिलकुल कुछ नहीं दे रहा हैं इसको और अब सुगर कितने आरी है है अब एक सो नो सेवेंटी सेवन एक सो नो सेवेंटी सेवन नोर्मा जो ती अब इसको छोड़ना मत बाव है विवान कहां से हो बिटा मेरट से मेरट से आया है